नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में भी कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पे बात करेंगे जो डिफरेंट डिफरेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम से कलेक्ट किए गए हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, ecology is a subject which studies the interaction among the organism and between the organism and its physical environment. Ecology में हम जो है यही स्टडी करते हैं, यही जो है इसमें जो है हमारा लर्निंग ऑब्जेक्टिव होता है कि कोई भी ऑर्गेनिज्म जो है वो किस तरीके से आपस में इंटरेक्ट कर रहे हैं, किस तरीके से वो जो है अपने फिजिकल इन्वायरमेंट के साथ में इंटरेक्ट कर रहे हैं। Precipitation is an important factor for the formation of major biome such as rain forest, tundra and desert. देखिए, प्रिसिपिटेशन जिसका मोस्ट कॉमनली फॉर्म जो है वो है रेनफॉल। रेनफॉल एक इम्पोर्टेंट पैरामीटर होता है, एक इम्पोर्टेंट फैक्टर होता है जब हम डिफरेंट डिफरेंट बायोम्स की बात करते हैं। जैसे कि अगर आप रेन फॉरेस्ट की बात करोगे तो रेन फॉरेस्ट जो है इसमें प्रिसिपिटेशन बहुत ज़्यादा होता है, थ्रू आउट जो है रेनफॉल होता रहता है। वहीं पे टुंड्रा एंड डेजर्ट, यहाँ दोनों इन जगह पे आप देखेंगे तो प्रिसिपिटेशन जो है बहुत ही लो होता है, कम होता है। तो इस तरीके से जो सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का वो होगा all of the above. Narmada Bachao Andolan is an initiative by Medha Patkar. Narmada Bachao Andolan की जब भी हम बात करते हैं तो इससे जो आपका सबसे बड़ा नाम जुड़ा हुआ है वो है मेधा पाटकर। बाबा आमटे जो है, ये दो बहुत बड़े नाम हैं जो नर्मदा बचाओ आंदोलन के साथ में एसोसिएटेड हैं। O C Wilson book which won the award of best book on environmental issues, diversity of life. The book Silent Spring was written by Rachel Carson. ये पहली बुक थी जिसमें सबसे पहले जो है बायोमैग्निफिकेशन के कॉन्सेप्ट को हाईलाइट किया गया था, बताया गया था किस प्रकार से एक्सेसिव यूज़ ऑफ पेस्टिसाइड जो है हमारी बायोडाइवर्सिटी को डिक्लाइन कर सकते हैं। इस बुक में जो है आपका डीडीटी के बारे में बताया गया था कि डीडीटी किस तरीके से जो है आपके माइग्रेटरी बर्ड्स की पॉपुलेशन को डिक्लाइन कर रहा है। All forms of water that come down on earth including rain, snow, hail etc known as precipitation.
यहाँ पे जो है, आ, बेसिकली जब भी हम, आ, प्रेसिपिटेशन की बात करते हैं तो हमारे माइंड में केवल रेनफॉल आता है, बट फाइव टाइप के आपके जो है आप प्रेसिपिटेशन होते हैं, रेन, स्नो, हेल, ठीक है, हेल के अलावा आपका, अ, स्लीथ और आपका ड्रिजलिंग, ठीक है, रेन, स्नो, हेल, स्लीथ और आपका ड्रिजलिंग। इस तरीके से अगर हम देखें ये फाइव टाइप के आपके रेनफॉल होते हैं, प्रेसिपिटेशन होते हैं, है ना। Rainfall it is a form of precipitation. तो इनमें जो है, अ, कई बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, कई बार बच्चों को लगता है कि जो है फॉग भी एक प्रेसिपिटेशन का जो है फॉर्म है, बट ये जो है आपके फाइव मेजर टाइप के ही आपके जो है क्या होते हैं, प्रेसिपिटेशन होते हैं। Rain soaked forest occur in which of which state of India? Assam. The organism which thrive in a very narrow range of temperature are known as stenothermal. और जो वाइड रेंज में रहते हैं उनको क्या कहते हैं, कमेंट बॉक्स में लिख के आपको बताना है। The level of thermal tolerance of different species determines the extent of geographical distribution. Thermal tolerance जो है ये डिटरमिन करता है आपका geographical distribution of different species. Agenda 21 is blueprint of environment and development. Agenda 21 was the outcome of meeting at Rio de Janeiro. किस ईयर में हुआ था आपने ये बताना है। तो दो क्वेश्चन हमने आपको जो है यहाँ पे किए हैं, आपने कमेंट बॉक्स में लिख के हमें जो है ज़रूर बताना है। हमेशा की तरह ये पीडीएफ हमने आपके ब्रॉडकास्ट लिस्ट व्हाट्सअप पे जो है फॉरवर्ड करा दिया है, वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। अगर कोई स्टूडेंट ऐसा है जो अभी तक Envirocademy से एसोसिएट नहीं हो पाया है किसी कारणवश और वो हमसे जुड़ना चाहता है, तो आप सभी को हमारा जो है मोबाइल नंबर पता ही है, seven six nine six one eight double zero two zero. इस नंबर पे अपना नाम और ईमेल आईडी लिख के आपने हमें रिक्वेस्ट डाल देनी है व्हाट्सएप पे और Envirocademy के नंबर को सेव कर लेना है। हम आपको एक ब्रॉडकास्ट लिस्ट में ऐड कर लेंगे, वहाँ से आपको जो है, आ, सबसे बड़ी बात तो हमारे कोर्सेज़ कब कब लॉन्च होते हैं इसकी इन्फॉर्मेशन मिलती रहती है। बच्चों को बहुत शिकायत रहती है कि उनको पता ही नहीं चलता कब हमारे कोर्सेज़ स्टार्ट हो जाते हैं। इसके साथ साथ जो है इस तरीके से छोटे छोटे notes, job updates, current affair updates जो है कॉन्टीन्यूसली जो है बच्चों को मिलते रहते हैं। थाउजेंड ऑफ स्टूडेंट्स जो हैं हमेशा एसोसिएट रहते हैं हमारी इन ब्रॉडकास्ट लिस्ट से, आप भी जुड़ सकते हैं। लगातार सीखते रहिए, मुस्कुराते रहिए। हमारी बेस्ट विशेज़ हमेशा आप लोगों के साथ में है, हमेशा रहेगी। God bless you, take care बच्चों।